पीछे इसके घर के काम चल रहा है दो तीन रूम में तो वो सारा चीज हम आपको दिखाने वाले कि क्या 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 काम चल ला है तो चलो भाई अब इतने दिन से व्लॉग नहीं आ रहाता है और अब प्लान बनाएं कि आए दिन व्लॉग आएगा और उसके अलाव लेकिन जब आप लोग करेंगे हमें आपके कमेंट का इंतिजार रहेगा आप लोग यह सवाल करेंगे कि व्लॉग क्यों नहीं आ रहे तो वजह हमको बता इतने दिन से तो उसका हम एक सेप्रेट व्लॉग लाइंगे चाहिए पांची मिनिट का लाइंगे पूरा डिटेल से बताएंगे क्या वजह था कि इस व्लॉग में पॉसिबल नहीं है क्योंकि थोड़ा बहुत हमको घर का टूर भी कराना है तो वह सारा चीज दिखाना है अब अपने यहां पर गाओं के में चौराहे पर खड़ें तो हमारे गाओं के लड़के जो भी हमारी सब्सक्राइबर और बखें रखें तो तोड़ा सा गाओं का टूर करा दो तो हम दिखाती हो जिए पर खड़ें अब पुछ यह हल चला है अब इधर आए कबाडी वाले सब पठी अारे आऊ इधर आ कंए शामान जीए और यह सबम एथ आते हैं सब बेटम ले जाते हैं वाइज अब हैं अ बाए बता दें कि इतने परिआपे आए रहतेर लड़के कि घर का छोटा सा च्होटा स्फ़्वान नहीं छोड़े सब उठाके लेके आते ही क्या और सब बेच के चले कहीं भी सामा रख तो बचना नहीं है भाई लिए हमारे लतीफ चाच्चा देखने हैं इस्टागराम पर वाइरल हो गए ट्रेन वाली वीडियो अकसर लोग पूछते थे लतीफ चाच्चा का हाल बता तो और कैसे साथ-दो महीने के बाद ब्लॉग बनाएं तो थोड़ा नर्वस पूल हो रहा है कसम से बोलने में बढ़ी इचकीचा हाट हो रही है क्यों मुझा से बोलना भोल लगे तो गैरा आपको सरम लग रहा है पीचे कैमरा वही हुए है तो सरम लग तो चलो आप पहले हम अपने घ कर में घट लगडी करेए सिनसरें, को फारन कर ऐसे बीजांग और विशार क्याम आप आस मेंगही होई है कि पैठीचे करें कि सरेूछ है खेया हुआ है ये देखो है ना कलर अच्छा आप लोग बताएं कलर कैसा है घर का और अभी पीछे इसके घर के काम चल रहा है दो तीन रूम में तो वो सारा चीज हम आपको दिखाने वाले कि क्या क्या काम चल रहा है तो चलो भाई लेके चलते हैं और ये हमारे साथ ये मुवसिर हैं बोल तो सरमा रहा है सिर्फ 32 दान दिखा रहे हैं और कुछ नहीं वाइड वाइड पता है कोल गेट की परचार ना करो समझे है कि चैनल में काफी दिन बाद आए वापस तो सरम लग रहा है बोलने में तो कोई नहीं भाई धीरे-धीरे दूर हो जाएगा और दिखाते हैं आपक कराने वाले घर के अंदर का तो चलो बए जब पूरा कंपलीट हो जाएगा ना यानि कि ए से लेगे जड़ तक जितना भी अंदर बाहर इसाब कंपलीट हो जाएगा तो पूरा एक सेपरेट हम होम टूर का व्लोग लाने वाले और तो कुछ यह हैद चले देखो पाबा की परियां भी है चलो आओ मुवसर तो भाई यह देख लो कुछ यह सा है ना बाइक साइड से यह दिन उसके बाद बीछे लेके चलते हैं आपको दिखाते हैं अपना इसी रूम के अंदर इसी घर के अंदर अपन एक स्टूड्यो छोड़ा सा बनाएंगे वहीं पर वीडियो वगरा सूट करेंगे तो चलो आओ पहले अपने घर के अंदर का जो काम हुआ है और हो रहा है वह सारा चीज दिखाने वाले दो रूम का हुआ वह सारा तो यह देख लो भाई टाइल सिस्टम है यह रूम में लग रहा है और एक दो रूम में अल्रेडी लग चुका है एक रूम का और लगा है वह भी हम दिखाने वाले हैं और कुछी इस तरह हुआ है यानि कि जो बाहर हुआ है कलर वही अंदर करवा दिये पूरा बादर लाओ चाहे जो जो अपना डेली रूटीन का कामें वह सारा चीज़ दिखाया करें लेकिन व्लॉग लाओ अपडेट मिलती रहेगी अब यह भी हम बताएंगे कि किसी वीडियो में बाती यह रूम पूरा टोटली कंप्लीट हो चुका है यह है हमारा परसनल निवीं रहे ग बस इसाइड साधी बट लाओ लाना है कि बाड़ लगने की बाड़ने की वचा से मसाला अगरा इसमें लग चुका है और मस्टी पैसा रगाए बाई अचा बताए है अच्छा लग बढ़िया है वाई अच्छा बाए नमबर है बाई पहले बाई बता दें इस्टोडियो अ पास धर भी नेंका धंसे अनि बना नहीं थे जो लोग हमारे गाओं के लोग हैं उनको पता है कि पहले हमारे हालाग कैसे थे लिए लिए नहीं पहुत दिया है उनिकी घाद धंगे नहीं का बहुत सारी चीज हैं वो चीज्ज जब याद करते है ना बड़ा एकसास होता है कि बहुत दुआ मांने कि उपरवाने हमारा भी घर उपढ़ा से बढ़ा हुआ है तो बस यह है कुछ यह हाल चला भी पूरा सावान बाहर अंदर यानि इधर उधर पड़ा हुआ है जब यह पूरा फंशी हो जाएगा तब उसके बादे प्यारा सा आपको घूम टूर देने बा काम अपने सेरीय में काफी बहतरी टाइल्स लगा तो पूरा सामानी धर धर पड़ा हुआ है बस अंदर चाएग बस गल्ती एक क्या हुई है ना कि हम लोग पहले कलर करवा दिए कलर नहीं करवाना चाहिए तो पहले पुरा टाइल्स लगवा देते फिर कलर करवाते तो बह आपको वीडियो के इन पे पता ही चल जाएगा फाइनल होगा तो दिखाय जाएगा पूरा इंतिजार है साम तक काम चलो खाना काते हैं फिर उसके बाद आपको एक जगाव लेकर चलते हैं क्योंकि वह आपको आगे वीडियो में पता चले कर कहा लेकर चलते हैं कि आगए यह देखो आज बहुर लेट आयो या दो भाई आज लेट आयो चलो ठीक होगा कुछ नहीं कट्टा भर दो या बल्या भर दो पाद दबाव बोले नहीं तो भाई इधर देखो हो सकता है यह आज रूम यह साम तक फाइनल कर दें तो आपको वीडियो में पता चले का बाकी इधर काम हो रहा तो चलते हम खाना हो गरा खाते हैं फिर दे जाया तो गाईस इस समय साड़े चार बज़ रहे हैं और अभी तक इतना काम हुआ है जौब जार पर कियो के इनमें देखो है यह समय को और जारे ना तहोछ ज़ो करा वाले बाकी इस्षाम कप कुछ यह जाल चलें घुलतैंगे आप लें तो चलो चलो पर जलते हैं थेट में फिर मिलते आपसे वहीं पर यह देखो यह रोड आर्सीसी हो चुका हम लोग के गाउं का जो बहुत खराब था यह वाला जो में रोड था यह आर्सीसी हो चुका तो यह देखो कुछ यह इसा हाल है कितना अच्छा लग रहा साफ सफाई होगा चारो तरफ फाइनली गाइस पहुच गए सेट में और जो आप यह देख सकते ही किये पूरा यह धान लगा हुआ है और इधर हम अपने साइकल खड़ा कर दे सामने कुछ ऐसा नजारा आ रहा है तो चलो भाई दिखाते हैं तूर कराते हैं पूरा सेट का यह पूरा धान फूट गया जगे जगे पर पूरा देखो थोड़ा सा बाकी यह जहां जानवर चर लिये थे ना जो छुटे हुए जानवर सब चर लिये तो वह बच गया इसमें भी कुछ हिस्सा वहां पे चरा ग अगया था ना यह वजह यह थोड़ा सा हम लोग से आगे थे तो इनका पूरा फूर लगबख सीवान में लगभख लगबख जिनका धान आगे बिठाय गया तो उस सब फूर यह और हमारा भी नहीं फूटा यह हमारे चाचा का यह चाचा का और वह लास्ट वाला जो खुद लेके बिठाय थे वह नहीं फूटा यह हमारे चाचा का धान और वह अला धान सेम है सेम बीज का था यह अभी लेट है फूटने में इसको पकने में अभी टाइम लगेगा कम से कम 15-20 दिन जाएगा लगबख लगबख यह दो इधर का भी वही हाल है जगे तो चलो भाई भोम ले थोड़ा से टहल लें रुसके बार निकलेंगे यह यहां से थोड़ा सब्सक्राइब बैद काम भीट यहां पर वही आए यहले को करा दिनगे यह को जा है तो करा दिये तो और यही है बाकी मौसम काफी ठंड है यहां पर काफी अच्छा मौसम लगड़ा है फिर उसके बार निकलेंगे घर इस समय टाइम हो रहा है साड़े च्छे और आप लोग को बोले दे कि जब रूम डं हो जाएगा तो आपको हम दिखाएंगे तो चलो काटा किसको काटा यह लोग लोड़ो खिल गए और घर कर नजारा कुछ यह है देखो रात का यहां पे इधर अर्मान का घर है यहां का कुछ है इससे हल चलो जहां पर काफी लाइट और रहते हैं तो अच्छा लगता है तो यह है तो चलो लेकर चलते हैं आपको हम रूम मे और दिखाते हैं डन हुआ की नहीं अगर डन हो गया तो अच्छी बात है और यहीं से इंड कर देंगे ब्लोग तो चलो आइट का व्यू कुछ इस तरह रहा है चारो तरफ यानिकि लाइट कलर फुल लगा दिया गया तो चलो भाई यह पीछे बैक साइड का है और अंदर लेकर चलते हैं दिखाते हैं अब फाइनली हो गया जो आपको पूरा यानि यह यह रूम हो गया कंपलीट अब इसके किनारे किनारे आपका बर्डर लगाएंगे अभी यह वाई कि साहजर कंपलीट करके जाएं क्योंकि ताजा ही लग रहा पूरा यह मसाला हो रहा देखो अब इसको कल साफ सफाई हो जाएगा, उसके बाद इसको बॉर्डर लगाएंगे, देखो का सारा चीज़ आपको अपडेट करेंगे, तो अच्छा लग रहा है, बाकी नजारा अंदर का कुछ यह है घर का, ये रूम है, तो चलो भाई, ये व्लोग यही तक रखते हैं, और म करदे पादे हैं, जा झाले हैं, प्याँ है इसका ये झाले।ंह को हाँएवा भाखते हैं, बहारा पना भाई हैं?